हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? Welcome back to Job University. मैं हूं प्रकाश। इस वीडियो में हम देखेंगे Indian railways के एक गुड्स गार्ड की Salary स्लिप। यहाँ आप देख सकते हो अप्रैल 2022 की Salary स्लिप है, लेटेस्ट Salary स्लिप है। और जैसा कि आपको पता है कि trains में गुड्स गार्ड रहते हैं एंड उनकी आ, उनका जो वर्क रहता है, एक्चुअली ट्रेन एक जगह से दूसरी जगह जा रही है तो वो एज गार्ड उसमें रहते हैं। हालांकि अभी नाम को चेंज कर दिया गया है, ट्रेन मैनेजर कर दिया गया है गुड्स गार्ड के नेम को, क्योंकि गार्ड उन्हें उतना अच्छा नहीं लगता था, सिक्योरिटी स्टाफ टाइप का नाम लगता था इसलिए। तो चलिए वो सब खैर बात की बात है। अभी हम देखते हैं यहाँ Salary इनको कितनी मिलती है। देखिए Salary के अलावा के बारे में हम लोग हमेशा सुनते हैं कि Salary सबसे अच्छी रहती है, गुड्स गार्ड की Salary बहुत अच्छी होती है, बहुत ज़्यादा Salary मिलती है क्योंकि रनिंग अलाउंस वगैरह बहुत ज़्यादा मिलता है। तो चलिए देखते हैं कि एक्चुअल में Salary क्या रहती है। लेवल फाइव का पे स्केल यहाँ मिलता है, यानी कि बेसिक पे twenty nine thousand two hundred रहती है। तो बेसिक पे मिला हुआ है twenty nine thousand two hundred. D N S allowance अभी क्या जो रेट चल रहा है, करंट रेट चल रहा है, उसके अकॉर्डिंग मिला है twelve thousand nine hundred six. Then कुछ अरियर्स मिला है डीए के ऊपर nine thousand four hundred twenty six. H R A मिला हुआ है six thousand eight hundred thirty three. देखिए H R A city wise vary करता है एंड ये डिपेंड करता है, जैसे अगर आप क्वार्टर ले रहे हो तो फिर आपको एच आर ए नहीं मिलेगा, अगर आप क्वार्टर नहीं ले रहे हो तो उसके बिहाफ में आपको एच आर ए मिलेगा। ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिला हुआ है two thousand four hundred twelve rupees. Transport allowance के ऊपर कुछ अरियर्स मिला है एटी वन रुपीज़। यहाँ जो मेजर अमाउंट जो बनता है Salary का वो होता है अलाउंस, ये जो रनिंग अलाउंस बनता है, किलोमीटरेज अलाउंस यहाँ पे इन्होंने लिखा है thirteen thousand six hundred thirty rupees. ये समझ लो कि आप एक्स्ट्रा Salary ये ऐड हो रही है। फिर लीव अलाउंस मिला है running one thousand one hundred thirty and night duty के अलाउंस मिली है one thousand two hundred twenty three. तो इनकी ग्रॉस Salary बनी है seventy six thousand eight hundred forty one. अब अगर बात करें रिकवरीज कितनी हुई है, टोटल रिकवरीज कितनी हुई है, तो देखिए रेलवे एम्प्लॉयज़ इंश्योरेंस स्कीम में थर्टी रुपीज़ डिडक्शन हुआ है। न्यू पेंशन स्कीम एनपीएस का डिडक्शन हुआ है six thousand twenty nine rupees. Professional tax deduct हुआ है जो नॉमिनल डिडक्ट होता है टू हंड्रेड रुपीज़। एंड कुछ C M T D cooperative banking वगैरह का डिडक्शन हुआ है रेलवे एम्प्लॉयज़ के लिए one thousand three hundred rupees. Cooperative society से इन्होंने कुछ लोन भी लिया हुआ है तो उसका डिडक्शन हुआ है ten thousand six hundred twenty five rupees. तो नेट Salary बनी, यानी कि सारे डिडक्शंस वगैरह करने के बाद नेट Salary बनी है, इन हैंड Salary बनी है fifty eight thousand six hundred fifty seven rupees. और इसमें भी ये फिफ्टी एट थाउजेंड इसलिए बनी है क्योंकि यहाँ पे एक्चुअली इन्होंने लोन लिया हुआ है कुछ अमाउंट, तो टेन थाउजेंड वो डिडक्ट हो जा रहा है ई एम आई, लेकिन उसे अगर आप ऐड कर दो तो यहाँ सिक्सटी एट थाउजेंड इनकी Salary बन जाती है। तो आप समझ सकते हो गुड्स गार्ड की Salary कितनी अच्छी रहती है, सिक्सटी एट थाउजेंड, यानी कि अप्रॉक्स आप समझ लो कि सेवेंटी थाउजेंड के अप्रॉक्स, सेवेंटी थाउजेंड के अप्रॉक्स आपकी इन हैंड Salary बनती है सारी डिडक्शंस वगैरह के बाद। तो आपने देखा Salary कितनी अच्छी मिलती है railways में। ऐसे भी Salary के अलावा भी अगर आप देखोगे तो बहुत सारी फैसिलिटीज़ मिलती है, मेडिकल फैसिलिटीज़ मिलती है सेल्फ के लिए, आपके लिए एंड आपके डिपेंडेंट फैमिली मेम्बर्स के लिए। और रेलवे के जो हॉस्पिटल्स रहते हैं वो हंड्रेड परसेंट फ्री रहते हैं रेलवे एम्प्लॉयज़ के लिए एंड उनके डिपेंडेंट फैमिली मेम्बर्स के लिए। यानी कि आप जब भी जाओ, कोई भी प्रॉब्लम होती है, छोटी से छोटी प्रॉब्लम हो गई, बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम हो गई, आप वहाँ इलाज करा सकते हो, कोई पैसा नहीं लगता है, सारी चीज़ें कंप्लीटली फ्री रहती है। इसके अलावा बच्चों के एजुकेशन के लिए एजुकेशन अलाउंस वगैरह मिलता है। एंड ट्रैवलिंग के लिए जो फैसिलिटीज़ वगैरह मिलती है वो तो आपको पता ही है। और आप अगर कार लोन लेना चाहते हो, होम लोन लेना चाहते हो, तो वो भी आपको सब्सिडाइज्ड इंटरेस्ट रेट में आपको मिल जाती है। तो अगर आप भी रेलवे के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो, तैयारी कर रहे हो, तो आप कमेंट करके बताना कि आप किस पोस्ट के लिए तैयारी कर रहे हो, किस पोस्ट के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो। और इससे जुड़ा अगर आपका कोई भी सवाल रहता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो को लाइक ज़रूर करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe जरूर कर लेना। Thank you.